दोस्तो नमस्कार मैं हूँ आपका दोस्त भारत जांगिड और आप देख रहे हमारे यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रिक सोलुसन दोस्तो आज हमारे पास है माइक्रो मैक्स का 32 इंच का LED TV जिसका जो फाल्ट है मैं आपको एक बार चेक कराऊंगा और दोस्तो इसके बारे में आज कम्प्लीट इसका आपको नोलेज मिलेगा किस टाइप से इसको हम ठीक करेंगे रिपेर करेंगे देख पार है माइक्रो मैक्स का यहां पर ब्रैंड इसका लगा हुआ है और लगबग ज्यादा पुराना भी नहीं दोस्तो बिलकुल 3-4 साल पुराना ही सैट है और इसमें ज करेंगे आपे तो यह हमने इसको पावर से ओन कर दिया है रिमोट से भी इसको ओन कर दिया है और इसमें किसी भी तरह कर दोस्तों कोई भी डिस्पले नहीं आ रहा है देख पारें हमारे फोटो और इसमें कुछ समान के फोटो आ रहे है इसमें बागी कोई भी इसमें डिस् आपको दिखा देता हूं इसका 32 इसका यहां पर लिखा हुआ है और यह देख पा रहे हैं Micromax का set है तो दोस्तों इसमें दो पेज लगा हुए पीछे के तरफ इसका जो motherboard लगा हुआ है उसका जो cover है इसको यहां पर निकाल देंगे सबसे पहले multimeter लेंगे multimeter को रखेंगे DC volt range पर 200 पर हमने multimeter को रखा है इसके बाद में दोस्तों देख पा रहे हैं सबसे पहले आपको यहां पर यह backlight के दो वायर जो की यहां पर अंदर display के अंदर जा रहे हैं यहां पर सीधे इनके उपर हमको multimeter लगा लेना है और इसके बाद में यहां पर देख पा रहे हैं 27 वोल्ट के सम्थिंग आ रहे हैं जैसी हम इसको ओन करेंगे देखते हैं इसके वोल्टेज बढ़ते हैं या कितने होते हैं वोल्टेज इसका लगबग 60 वोल्ट के असपास आना चाहिए continue तो दोस्तो बिल्कुल 55 वोल्ट तक इसका जा रहा है उसके बाद तुरंत ड्रोप हो रहा है जैसे हम एक बार इसको ओन कर रहे हैं उसके बाद में वापस इसका जो 27-25 वोल्ट पर आके रुख जाता है तो दोस्तो इस कंडिशन में जाद अतर बैक लाइट का ही फाल्ट हो साउंड बार इसके साथ यहां पर लगा हुआ है जिसमें इसका पैनल जो की अनोप की बटन वगरा और आयार वगरा है इसको पूरे को यहां पर इस पूरे साउंड बार को यहां से निकाल देंगे तो sound bar इसका निकल चुका है, इसको रख देंगे हम side में, इसके बाद में दूस्तों देखी आगे चेक करते हैं इसमें, तो दूस्तों वीडियो थोड़ा लंबा है, बागी पूरी knowledge आपको मिलेगी इस वीडियो में, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं, जो इसका LBDS cable है, यहा इसके बाद में दूस्तों यह देखी है, जो panel के यहाँ पर, देख पा रहे हैं, इसका जो card लगा हुआ है, इसको यहाँ पर दोनों तरफ से tape लगाई हुई है, जिससे कि इसको बिल्कुल fix किया हुआ है, tape अटा कर यहाँ पर, रबट के लोग गेंदों, इनको उपर उठा अगर, इसको हमने यहाँ से free कर दिया है, इसके बाद में दूस्तों देखी, जितने भी इसमें, यहाँ पर page लगे हुए है, इनको भी हम खोल देंगे, चार page नीचे की तरफ हैं दोस्तों, 6 लगे हुए हैं, बाकि हमको बिल्कुल जो हमारे आगे chrome में कसे हुए हैं, उनको ही खोलना है, क्योंकि chrome को हमें पूरा खोलना होगा, पैनल को, तो वीडियो पूरा देखना है दोस्तों, पैनल खोलने की पूरी knowledge आपको इस वीडियो म में लगे हुए हैं, तो सभी page खोलने के बाद में दिए दिखी, जो कि हमारी LED पैनल के अंदर यहां से दो वायर की जिक जा रही है, इसको भी हमने निकाल दिया है, और यह power cable का जिक है, इसको भी यहां पे निकाल दिया है, तो हमारा motherboard बिल्कुल free हो चुका है, motherboard को रख दे पैनल को भी fold करकर, चलिए, पूरा समान एक जगए, इसका जो back cover है, इसके अंदर ही page वगरा सब set करके रख देंगे, ताकि इधर उदर फैलेंगे भी नहीं, और यह देखी, जो हमारा panel है, इसको खोलने के लिए दोस्तों इस टाइप से आपको पकड़ लेना है, खड़ा रखें, और बिल्कुल one by one काफी आसानी से आपको यहां पर बिल्कुल जल्दवाजी बिल्कुल नहीं करनी है, वरना आपका जो पैनल है, crack हो जाएगा, और आपका काफी अच्छा खासा नुकसान हो सकता है, यहां पर इस चीज का हमेशा ध्यान रखें, बिल्कुल यह दि देखी, chrome को बिल्कुल आपको उठा कर रखना है, chrome को, और बिल्कुल आसानी से पैनल के उपर आपका बिल्कुल भी टच नहीं करना चाहिए, जो कि जो भी आप इस क्रूव अगर यूज करें, लोग खोलने के लिए, तो side में भी इसमें देख पारें, cough होती है, उसका भी आपको द्यान रखना है, यहां पर नुकेली चीज बिल्कुल यूज नहीं करनी है, देख पारें, यहां पर तीन cough हैं दोस्तों इस पैनल के अंदर, क्योंकि HD का पैनल है, काफी अच्छी quality का, जो picture quality है, जितनी ज्यादा cough होती है पैनल के अंदर, उतना ही अच्छा quality आता ह यहां पर, दोस्तों देख पारें, लोक इसके चारो तरफ ही लोक हैं, तो यह देखी, बस एक दो लोक और बचे हैं, उसके बाद में जो पैनल है पूरा इसका, जो क्रोम हट जाएगा है यहां पर, तो बिल्कुल भी जल्दवाजी नहीं करनी है, दोस्तों चारो तरफ से स इसको यहां पर फ्री कर लेंगे, और यह देख पारें, दोस्तों यहां पर टेप लगी हुई है, जो कि पैनल को और नीचे की तरफ इसका बेस है, सबी को कवर करके यहां पर टेप लगाई हुई है, इस टेप को आपको पूरा निकालना होगा यहां पर, टेप निकालने के के बाद ही आपका पैनल आगे खुलेगा इसके बाद में दूस्तों देख पा रहे हैं जो हमारे मेन पैनल का बेस है उसको बिल्कुल आपको complete निकालना होगा इसके अंदर भी आपको लोक मिलेंगे चारू तरफ और यह टेप लगी है इसको भी हमें पूरा ही निकालना होगा क्योंकि यह बिल्कुल यहां तक चिपका हुआ है देख पारें जो इसका नीचे का वाला हिस्सा उपर की तरफ आया हुआ है यहां पे इसको भी हमें निकालना होगा पूरी टेप को तो दोनों तरफ से टेप निकाल दी हमने दो ही टेप इसमें लगी वी थी और हलका सा आपको कोर्णर से उठाके रखना है पैनल को जादा नहीं उठाना है वरना जो पैनल है आपका बिल्कुल क्रैक हो जाएगा तुरंती और बिल्कुल हलके हलके से आपको वन बाइवन यही होता है लेडी का और सबसे कोश्टली भी हिस्सा यही होता है तो सभी जो कि फिल्म पेपर वगएर है इसके रिफ्लेक्टर पेपर वगएर सबको एक साथ ही हमने उठा लिया यहां पे और इसको हम रख देंगे पीछे क्योंकि इसके बाद में हम पूरा चेक करेंगे इसमें और क्या प्रोलम है, तो इसको थोड़ा हम पीछे अपने केबिन में रखेंगे, क्योंकि यह हमारा फ्रेंट वाला काउंट रहे हैं यहां पर, तो दोस्तों वीडियो की वज़े से कुछ पीछे एक सैट खुला हुआ है, जिसकी वज़े से मैंने इसको यहां पर बाहर बिल्कुल आपको खड़ा ही रखना है हमेशा, इस टाइब से, और बिल्कुल ध्यान रखें, गिरना नीचे यह उसी हिसाब से आपको यहां पर सेट करके, बिल्कुल आसानी से रखना है, बिल्कुल हलके से, तो पीछे उसको कोई डिस्टप भी नहीं करें, चलिए वापस हा चुके हम, हमारे LED के पास, और यह देखी, चार पेच लगे हुए, चारों पेचों को हमें खोलना होगा, इसके बाद में हम जो इसकी LED इस्टिप है, उसको चेक करेंगे, यह जो इसका रिफ्लेक्टर पेपर है दोस्तों, इसको हम निकाल देंगे सबसे पहले, तो यह र हाई एम पेर की जो LED होती है, जो की काफी अच्छी ब्राइटनेस तो ही LED में हो जाता है, बलकि सबी और कंपनियों में आपको तीन LED जो इस्टिप है, उसका पेर मिलता है, दोस्तों, पूरा पैनल बिल्कुल सुरक्षित तरीके से हमारा खुल चुका है, इसके बाद में द पूरा नोलेज आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएगा, तो दोस्तों, सभी प्रकार की होम अप्लाइसेस की रिपेरिंग वीडियो आपको चैनल पर मिल जाती है, चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें, वीडियो अच्छा लगाव तो लाइक से र सस्क्राइब जरूर करें, तो दोस्तों, और किसी जानकारी के लिए भी आप कमेट्स वोक्स में कमेट्स कर सकते हैं, या फिर वोट्साप तंबर आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा, उस पर भी कॉंटक्ट कर सकते हैं, दोस्तों, इसी टाइप की नॉलेज फुल वीडियो देखने के ल कर दो